नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने शोपियां, कुलगाम, अनंतनाग और पुलवामा समेत जम्मू कश्मीर के कई जिलों में ताबड़तोड़ छापेमारी की। जांच एजेंसी का ये एक्शन टेरर फंडिंग मामले में सामने आया है। ये छापेमारी तीन लोगों के ठिकानों पर की गई है। छापे के दौरान एनआईए ने पुलवामा से एक पत्रकार को भी हिरासत में लिया है। जानकारी के मुताबिक एनआईए ने सीक्रेट इत्तला पर छापेमारी की है। ये तीन दहशतगर्द पाकिस्तान में बैठे दहशतगर्दों के इशारों पर काम करते हैं और नकली नाम रखकर कई तंजीमें चलाते हैं। साथ ही इनकी नज़र किसी बड़ी साजिश को अंजाम देने पर थी। तीनों ही जम्मू कश्मीर में साइबर स्पेस का इस्तेमाल कर हमले करने, अकलियतों, सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाने और फिरका वाराना हम आहंगी फैलाने जैसे अपराधों में शामिल हैं। पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेज ने सोपोर में एक दहशतगर्द को गिरफ्तार कर उसके कब्जे से हथियार और गोला बारूद बरामद किए हैं। मदीना बाग मोह डंगरपुरा इलाके में दहशतगर्द की मौजूदगी की इनपुट मिलने पर इलाके में सोपोर पुलिस और सेना के जरिए एक मुश्तरका घेरा और तलाशी मुहिम शुरू की गई थी। जैसे ही शुरुआती घेरा डाला जा रहा था, एक दहशतगर्द को भागने की कोशिश करते और घेरा तोड़ने की कोशिश करते हुए देखा गया, जिसके बाद पुलिस ने उसे धर दबोचा। पुलिस के जरिए आगे की कार्रवाई की जा रही है। श्रीनगर में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन 19 मार्च को आवाम के लिए खोल दिया जाएगा। अफसरान का कहना है कि इस साल एशिया के सबसे बड़े ट्यूलिप गार्डन में मुख्तलिफ किस्मों के 16 लाख से ज़्यादा ट्यूलिप खिलेंगे, जबकि पिछले साल 15 लाख ट्यूलिप खिले थे। अफसरान ने यह भी बताया कि सभी तैयारियां कर ली गई हैं। उन्होंने ये कहा कि हमें उम्मीद है कि इस साल एशिया के सबसे बड़े ट्यूलिप गार्डन में भारी तादाद में सय्याह आएंगे। उन्होंने ये भी कहा कि इस साल उन्होंने बगीचे के अंदर चलने वाले फव्वारे बनाए हैं जो इसकी खूबसूरती में इजाफा करेंगे। 5600 फीट की ऊंचाई पर वाक़ ये गार्डन महकमा सयाहत के लिए एक वरदान के रूप में आया।
इस वक्त हमारी जो तैयारियां होती है वो दो फ्रंट्स पे होती हैं। हमारी गार्डनिंग साइड की भी तैयारियां होती हैं और इंजीनियरिंग साइड की भी तैयारियां होती हैं। गार्डनिंग साइड में आपको भी पता है तजम साहब कि हमारे यहाँ इस वक्त होइंग चल रही है, लॉन मूविंग चल रही है और साथ साथ में जहाँ कहीं पे फंजीसाइड का फंजीसाइड ट्रीटमेंट चाहिए वो चल रहा है। और इंजीनियरिंग साइड में माइनर रिपेयरमेंट्स चल रहे हैं पाथ्स के, कलरिंग चल रही है वॉल्स की और इन, बाकी इलेक्ट्रिक जो छोटा काम होगा वो ऑर्नामेंटल लाइट्स वो सारा कुछ वो हो रहा है इस वक्त। इस बार इस साल हमारी तकरीबन 68 ट्यूलिप वैरायटीज़ होंगी। उसके साथ साथ ट्यूलिप के साथ स्प्रिंग ब्लूमिंग अदर बल्ब्स जैसे डैफोडिल्स, हाइसिंथ्स, मस्करी, रननकुलस, साइक्लामेंस और अदर फ्लावर्स। आपको पता है कि हम एक तो यहाँ पे हम विद इन गार्डन जो ट्यूलिप्स लगाते हैं, प्लस हम अपने ग्रीन हाउसेज में we have this time about three thousand crates and pots जो हम डिफरेंट ट्यूलिप्स के, हाइसिंथ्स के, मस प्रीमरोजेज, रननकुलसेस, इनके पेंजीज के वो हम तैयार करते हैं ऐसे कि वो कोइंसाइड हो जाए इस शो में। आपने भी अभी आप you came from the gate कि वहाँ पे अभी वो क्रेट्स लग रहे हैं, उसमें भी that is also painstaking वो काम होता है, उनको भी तैयार करते हैं so that it adds grace to this garden. वो uh, यहाँ पे हम रखते हैं। प्लस आपको भी पता है कि people love coming here under the foothills of Zabarwan mountain range. ऐसा इतनी अच्छी एम्बियंस, रेनबो ऑफ कलर्स, इससे better.
Jammu Kashmir nationalist people's front के जरिए राहिस्ट हाउस चोलगाम कुलगाम में एक एंटी ड्रग्स प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। इस प्रोग्राम की सदारत नेशनलिस्ट पीपल्स फ्रंट के सदर शेख मुजफ्फर ने फ्रंट के डिप्टी सदर राकेश कौल के साथ की। इस दौरान बड़ी तादाद में लोगों और मोर्चे के दीगर नेता भी प्रोग्राम में शामिल हुए। इसके बाद राहिस्त हाउस चोलगाम में एक रैली का इनेकाद भी किया गया।
नशे से किस तरह हम बच्चों को मुक्त रखेंगे, मेरी अपील होगी उनके वालिदैन से, उसातिज़ा किराम से, समाज के सभी ज़िम्मेदारों से मेरी ये गुजारिश रहेगी कि वो अपने बच्चों, नौजवानों पर नज़र रखें कि कहीं ये ड्रग एडिक्शन में न, ड्रग में न जाए। अगर ऐसा हुआ भी कहीं तो वो जम्मू कश्मीर नेशनलिस्ट पीपल्स फ्रंट के साथ राब्ता करें, किसी भी कार्यकर्ता के साथ राब्ता करें, ताकि हम उसको ड्रग डी एडिक्शन सेंटर में लेकर उसका भरपूर इलाज करवा कर उसको एक नागरिक, एक शांत शहरी बनाने में फिर से सफल हो जाए। जो हमारी मैसेज ये होगी कि जिस तरह पुलिस उन पर कार्रवाई कर रही है, ये दिन ब दिन ये कार्रवाई बड़ी तेज़ होगी और पुलिस के पीछे हमारा सपोर्ट है, हमारे समाज का सपोर्ट है, हमारे जम्मू कश्मीर के लोगों का सपोर्ट है। और मेरी पुलिस से भी गुजारिश होगी कि वो जहाँ कहीं भी ड्रग के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन पाए, फटाफट उस पर कार्रवाई करें। और जम्मू कश्मीर पुलिस में भी मुझे लग रहा है कि कुछ ऐसे वर्दी पोश भी मौजूद है जो पूरे डिपार्टमेंट के लिए एक नासूर है, तो उन वर्दी पोशों पर भी निगाह रखेगी ये पार्टी। और जम्मू कश्मीर पुलिस की जो कार्रवाइयाँ हैं उनको हम दाद देते हैं और ड्रग पेडलर से ये अपील करते हैं कि अभी देर नहीं हुई, बाज आ जाओ, नहीं तो बहुत देर हो जाएगी, फिर आप लोगों का बचना मुश्किल है।
पुंछ की सरहदी पंचायत के अजोट रिसीविंग स्टेशन में दो अशारिया पाँच एम वी ए का नया बिजली ट्रांसफार्मर लगाया गया, जिसमें रमजान माह में बिजली कटौती से लोगों को राहत मिल सकेगी। इस मौके पर लोगों ने महकमा बिजली के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर समेत सभी मुलाजमीन की सराहना की।
जैसे कि आपको पता है, हमारे पास यहाँ पे दो ट्रांसफार्मर ऑलरेडी इंस्टॉल थे, एक थ्री पॉइंट वन फाइव और एक वन पॉइंट सिक्स एम वी ए। तो वन पॉइंट सिक्स एम वी ए के अगेंस्ट हमें टू पॉइंट फाइव एम वी ए का जो सेपरेट ट्रांसफार्मर सेकलों में होगा वो हमें छावनी चीफ इंजीनियर साहब ने प्रोवाइड किया। हम उसको ऑगमेंटेशन वन पॉइंट सिक्स एम वी ए की जगह two point five transformer install करवा रहे हैं। इस ट्रांसफार्मर के लगने से हम जो फोर्स कर्टेलमेंट करते थे सात से आठ, आठ से नौ, इससे राहत मिलेगी लोगों को। जो one point one point six M V A की ट्रांसफार्मर, इसमें हमारी आठ पंचायतें चल रही थी। अब इसके ट्रांसफार्मर के लगे जैसे हम उस पर एटी फाइव एम्पियर लोड ही प्रोवाइड कर सकते थे, अब इसके लगने से हम वन थर्टी तक दे सकते हैं पावर लोड, वन थर्टी एम्पियर। हम कोशिश करेंगे माह रमज़ान अफ्तारी और सहरी में लोगों को अच्छी पावर प्रोवाइड कर सकें। हम लोग उसे ये भी करें हीटिंग लोड अफ्तारी और सहरी के टाइम मत इस्तेमाल करें ताकि हम आपको अच्छी से अच्छी पावर प्रोवाइड कर सकें।
पुंछ में जामिया फातिमा अल जहरा जानिया डांगला में हर साल की तरह इस साल भी 19 मार्च को दस्तरबंदी जलसा होगा, जिसमें ग्रेजुएशन करने वाली 24 लड़कियों की दस्तरबंदी होगी।
आज हम जो हमारे ज़िला पुंछ ही नहीं बल्कि पूरे जम्मू की आन बान शान ख़वातीन के लिए जो इदारा है जामिया फ़ातिमा ज़हरा, वहाँ पर अपने उलमा और सादात किराम के साथ में हाज़िर हुए हैं। आज यहाँ आने का मकसद ये है कि इंशाअल्लाह तबारक व तआला उन्नीस मार्च बरोज़ एतवार यहाँ पर एक इज्तिमा बराए ख़वातीन मुनक़िद किया जा रहा है। इससे पहले भी उलमा किराम, खुतबा किराम, सादात किराम ने यह बात आप तक पहुँचाई है। आज मज़ीद आप तक ये इत्तला पहुँचा रहे हैं और दावतनामा पेश कर रहे हैं। इंशाअल्लाह तबारक ताला उन्नीस मार्च बरोज़ एतवार सुबह दस बजे तशरीफ़ लाएँ। यहाँ से इस साल चौबीस तालिबात को रिदा पोशी से नवाजा जाएगा, यानी उनकी यहाँ से फ़रागत होगी। इस मौके पर ख़वातीन के सामने जो है आलिमात व फ़ाज़िलात इस्लाह मुआशरा पर, आमाल व अक़ाइद की इस्लाह पर जो है मुदल्लल व मुफ़स्सल बयानात भी फरमाएंगी। दोपहर के खाने का माकूल बंदोबस्त भी रहेगा। मेरी इल्तिमास है जितने भी हमारे भाई हमारी आवाज़ सुन रहे हैं वो अपनी बहनों तक ये आवाज़ पहुँचाएँ। इस्लामी बहनें जहाँ से भी मुमकिन है गाँव शहर देहात से चल करके एक दिन जो है दीन के नाम पर वक्फ़ करें, क्योंकि ख़वातीन को दीन से जोड़ना बहुत ज़रूरी है। आज जो खुराफात, वाहियात, ख़िलाफ़ शरा बातों का आम रिवाज जो है ख़वातीन के ज़रिए से ज़्यादा होता जा रहा है। इसकी रोकथाम के लिए वाहिद यही तरीक़ा है कि हम दीनी इज्तिमाआत ख़वातीन के लिए भी मुनक़िद करें। अल्लाह का शुक्र है कि हमारे यहाँ पुंछ के अंदर काफ़ी और भी इदारे ख़वातीन की तालीम के लिए जो है मुनक़िद किए जा रहे हैं, कायम किए जा रहे हैं। मैं एक बार फिर गुजारिश करूँगा कि जामिया फ़ातिमा ज़हरा जो यूनिवर्सिटी कॉम्प्लेक्स के पास में है जिनियाड़ के अंदर, हमारी गुजारिश है कि आप उन्नीस मार्च बरोज़ एतवार को सुबह दस बजे तक यहाँ पर तशरीफ़ ले आएँ। अपनी जितनी भी बाकी बहनें हैं उन तक भी आवाज़ पहुँचाएँ। तमाम जितने भी हमारे भाई हमारी बात को सुनते हैं, अपने घर से ख़वातीन को, अपने मोहल्ले से ख़वातीन को, इलाके और गाँव से अपनी ख़वातीन को यहाँ पर भेजें।